जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, आज हम लोग ग्रुप डी का एक सेट पढ़ेंगे जो कि 12/9/2022 शिफ्ट नंबर 1। पहला क्वेश्चन आपके सामने कहता है क्या, यदि 18 विद्यार्थी होम ट्यूटर का उपयोग करके अध्ययन करते हैं तो क्लास ट्वेल्थ में कुल कितने विद्यार्थी हैं। यानी ये जो डेटा है पूरा क्लास ट्वेल्थ का है, उसमें से होम ट्यूटर वाले ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, यानी ये जो 9% है ये हमारे होम ट्यूटर वाले लोग हैं। यानी 9% का मान आपके सामने 18 और हमसे टोटल पूछ रहा है यानी 100%। 9 में किसका गुणा करें 18 हो जाए तो 2 का, तो 100 में भी 2 का कर दोगे 200 आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2, एक बेहतरीन सुंदर क्वेश्चन, 3 स्टार लगा दिए, ध्यान देना इस क्वेश्चन को प्यारे दोस्तों। हाँ, अब ये अच्छा क्वेश्चन होता है एजेस का। एक्स की वर्तमान आयु का 2 गुना, एक्स यानी कैपिटल एक्स और इसकी वर्तमान आयु को हमने एक्स स्मॉल एक्स मान लिया। वाई की वर्तमान आयु के तिगुने के, वाई की आयु वाई और इसको माना स्मॉल वाई। अब यहां तक कंडीशन को हम सही से पढ़ेंगे। एक्स की वर्तमान आयु का 2 गुना वाई की वर्तमान आयु के 3 गुने से 9 वर्ष कम है, यानी वाई की वर्तमान आयु के 3 गुने से एक्स वाला का 2 गुना 9 वर्ष कम है। This is the equation number 1। अब आगे की कंडीशन पढ़ेंगे। कहता वर्तमान में एक्स के पिता पी की आयु, यानी एक्स के जो पापा हैं उनका नाम है पी, एक्स से दुगने हैं, यानी ये स्मॉल एक्स तो उनके पापा की आयु 2x हो जाएगी। फिर कहता है वाई की आयु उसकी बहन की क्यू से 9 वर्ष कम है, यानी ये जो वाई है इसकी एक सिस्टर है जिसका नाम है क्यू, उससे ये 9 वर्ष कम है, यानी सिस्टर 9 वर्ष अधिक है, y प्लस 9, क्योंकि इसमें 9 घटाओगे तभी y आएगा। फिर आगे एक कंडीशन उसने फिर दे दिया, कंडीशन आपके सामने कहां पर, ये चीज यहां से क्या कह रहा है, यदि P की आयु Q से 20 वर्ष अधिक है, यानी ये जो 2x है वो इससे 20 वर्ष अधिक है, 20 वर्ष अधिक है, यानी दोनों का जो डिफरेंस होगा 2x minus y minus nine is equal to 20, तो 2x minus y 29 के, तो यहां से इक्वेशन आ गई 2x minus y is equal to 29।
29। तो y की वर्तमान आयु क्या है? Y की वर्तमान आयु को स्मॉल y बोला गया है। अब कुछ नहीं करना, हो गया। इसको जब हम जोड़ेंगे तो ये कट जाएगा, थ्री वाई से y गया तो ये टू वाई आया, इसको भी जोड़ोगे नौ अड़तीस हो गया, यानी y की वर्तमान आयु प्यारे दोस्तों नाइन ईयर हो जाएगी। बहुत सुंदर क्वेश्चन है, अगर आपको समझ में ना आया हो तो दोबारा इसको देखो, पढ़ो। देखो एजेस में वैसे तो आसान क्वेश्चन आते हैं, लेकिन ग्रुप डी 2022 में कुछ पूछा गया है मेरे दोस्त, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन, अब सिंपल है, किसी संख्या के पांच बटा आठ के साठ परसेंट के चालीस परसेंट का मान, तो कोई संख्या x, उसका पांच बटा आठ का साठ परसेंट का मतलब तीन बटा पांच, चालीस परसेंट मतलब दो बटा पांच, और ये थ्री थ्री नाइन के है। बस ये लिखना था। अब इसके पास कैलकुलेशन, पांच से ये गया, दो से ये चार बार में गया, तीन से ये वन वन थ्री टाइम्स गया, पांच चौका बीस का गुणा करना होगा, यानी एक सौ तेरह गुणे बीस, जीरो ऐसे दो सौ छब्बीस, यानी बाईस सौ साठ is the right answer of this one. Question number तीन का जो राइट आंसर है देशवासियों वो बाईस सौ साठ होगा। अब कह रहा है तीन अंकों की वह छोटी छोटी संख्या ज्ञात करो जो आठ बारह से पूर्णतः डिविजिबल है। सबसे बढ़िया इसका एलसीएम ले लो जो कि आपके सामने चौबीस होता है। बोलो हाँ भाई, आठ बारह का एलसीएम चौबीस, चौबीस चौका छियानवे और चौबीस पंजा एक सौ बीस। भाई अगर मैं चार का गुणा करता हूं तो छियानवे आता है, तो ये तो दो अंकों की बड़ी संख्या हो गई, हमको तो तीन अंकों की छोटी संख्या चाहिए, तो पांच का गुणा कर लो एक सौ बीस आंसर। तो ऐसे करके इसका आंसर निकाल लीजिए, कोई कष्ट नहीं है। लेकिन अगर आपको वाया ऑप्शंस जाना है, आठ से एक सौ आठ जाता नहीं क्योंकि अस्सी फिर अट्ठाईस, आठ से नहीं बारह से जाता है, फिर आठ से एक सौ बीस भी जाता है, बारह एक बारह से भी जाता है। तो ये चीज करने से अच्छा सीधे आंसर, छोटा बोला है तो एक सौ बीस आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उस निकटतम लगभग मान को दर्शाएगा जो निम्नलिखित, अब ये देखो सब जगह देखा होगा लगभग का क्वेश्चन, इसका नियरेस्ट देखो ये थर्टीन पॉइंट नाइन नाइन को हम लोग फोर्टीन बोलेंगे, इसको हम लोग चार बोलेंगे और इसको हम लोग बीस बोल देंगे इंटीजर नियरेस्ट में, और इसे हम लोग छह बोलेंगे। यहां से दस आया और यहां से एक सौ बीस, यानी आंसर एक सौ तीस आया। आंसर।
130 आएगा। उम्मीद है मेरी बात समझ गए होंगे। एक बार फिर से समझा देते हैं। 13.99 को हम लोग 14 लिख सकते हैं, 4 ये घटेगा। 19.89 को हम लोग सीधे 20 लिखेंगे, इसे 6, तो 6 गुणे 20 120, 14 में से 4 गया 10, यानी 10 और 120 को हम लोग 130 बोलेंगे। ये क्वेश्चन है आसान, ध्यान देना। कहता है किसी कार का 2/3 भाग 12 दिन में। अच्छा आप अच्छे से जानो कि 2/3 काम 12 दिन में, अगर मैं इससे कहूं पूरा काम करो तो 18 दिन में करेगा कि नहीं करेगा? बोलो हाँ। तो ए किसी कार को 18 दिन में कर लेता है। फिर कहता है बी उसी कार का 1/4 भाग कितने दिन में? 3 दिन में करेगा। अगर मैं इससे कहूं कि पूरा काम करो तो 3 चौको 12 दिन में करेगा, तो बी 3 चौको 12 दिन में। कहता है एक साथ मिलकर कार्य करते हुए उन्हें उस कार्य को पूरा करने में कितने दिन लगेंगे? देखो ये तो वर्क ओरल वाला होता है, बस हो गया मेरे दोस्त। इसका एलसीएम ले लो जो कि 36 आएगा, 18 से भाग दोगे दो बार में 12 से 3, 3 2 5 क्षमता हो जाएगी, उससे आप भाग दे दो, सात पना पैंतीस, seven is to one by five, यानी right answer of this one seven is to one by five हो जाएगा। है ना आसान? अच्छा ये चीज आप लोगों ने यूथ 2024 तो मुझसे पढ़ ही रहे होंगे, वहां पर भी कई बार हमने सिखाया हुआ है। एक व्यक्ति 900 में 12 की दर से आम खरीदता है 1200 में, तो एक आम की कॉस्टिंग निकाल लो। आजकल ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं भाई, 900 रुपए में 12 आम, तो एक आम 900 बटा 12, और बेचता है 1200 रुपए में 9 आम, बस कैलकुलेट कर लो, दो जीरो से दो जीरो गए। उसके बाद देखो ये समाज इसे 3/4 कहेगा और इसे समाज 4/3 कहेगा। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, 9 और 4 चक्कू 16, 9 की चीज 16 में बेचोगे तो 7 रुपए कमाओगे। Out of 9 into 100। Options पे अपनी नजर डालो और आंसर ये हो जाएगा। सर क्यों? क्योंकि बच्चा बच्चा जानता है 1/9 को हम लोग बोलते हैं 11 से ही 1/9%, वैसे ही इसको बोलेंगे seventy seven is to seven by nine percent. This is the right answer of this one.
ये क्वेश्चन तो अब सदा बाहर है, अब तो हर बच्चे को आता होगा। देखो कितना प्यारा क्वेश्चन है, कहता है प्रभु टेन एक्स बराबर तीन बटा चार, ऐसे करके एक राइट एंगल बना लो, ये ट्रिपलेट्स होता है तीन चार तो ये पांच, मुद्दा खाता। अब यहां कहता है साइन तो तीन बटा पांच, और नीचे भी कह रहा है भाई साइन तो यहां पर भी तीन बटा पांच, पांच में से तीन गया तो दो बटा पांच, और पांच तीन आठ बटा पांच यानी एक बटा चार आंसर आएगा, क्योंकि पांच पांच तो कट जाएगा। दो बटा आठ को ही हम लोग एक बटा चार कहेंगे, यानी क्वेश्चन नंबर आठ का जो आंसर होगा वो आपके सामने। चलिए और पढ़िए क्वेश्चन नंबर नौ, बीस विद्यार्थी वाली एक क्लास में विज्ञान की परीक्षा देती है, आठ विद्यार्थियों के औसत साठ है तो शेष के इतने, तो पूरा क्लास। सिंपल समझो, टोटल विद्यार्थी हैं मेरे दोस्त ट्वेंटी, जिसमें आठ हमारा पेपर दे रहे हैं जिनके औसत साठ आ रहे हैं, तो बचे कितने होंगे बारह, और उनके औसत चालीस। ओवरऑल पूछा गया तो बच्चा बच्चा जानता है कि हम यहां रेशियो में कन्वर्ट कर लेते हैं, रेशियो में। अब देखो मिनिमम चालीस तो औसत होगा ही होगा, इससे कम तो होगा नहीं, इससे कितना ज्यादा तो कहोगे सर जी बीस, एक का बीस तो दो का चालीस एक्स्ट्रा हो जाएगा, और कद्दू कटेगा तो सबको बटेगा, तो दो और तीन होता है पांच से भाग दे दो, इससे ये आठ बार में गया, forty eight is the right answer. यानी इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन नंबर नौ का जो सही आंसर होगा देशवासियों अड़तालीस होगा। समझ गए? चलो आगे बढ़ेंगे। ये क्वेश्चन कुछ अच्छा बनाने की कोशिश की गई है, ठीक है, कई बच्चे इसमें गलत कर देंगे, समझ ही नहीं पाएंगे, इंपॉर्टेंट है। फिर यार आप पच्चीस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर उधार दी गई वह राशि ज्ञात करें जिसपे तीन सौ पैंसठ वाले वर्ष में दो रुपया प्रतिदिन का ब्याज है। बस यहीं से आंसर है। तीन सौ पैंसठ दिन का साल है और दो रुपया प्रतिदिन का ब्याज है, यानी एक दिन में आपको ब्याज में दो रुपए मिलते हैं, तो तीन सौ पैंसठ दिन में कितना मिलेगा दया ब्याज में? तो यहां तीन सौ पैंसठ का गुणा कर लो, छत्तीस गुना बहत्तर एक तिहत्तर, सात सौ तीस रुपए आपको एक साल में ब्याज मिला। और यहां पर एसआई कह रहा है पच्चीस परसेंट है, यानी यही पच्चीस परसेंट की वैल्यू सात सौ तीस हो जाएगी। भाई समझो, कोई एक प्रिंसिपल है उस पे पच्चीस परसेंट ब्याज मिलता है, लेकिन उसके लिए उसने कहानी बताई कि पर डे दो रुपया ब्याज मिलता है, लेकिन तीन सौ 65 दिन मिलता है, यानी 730 रुपए। वो किसके बराबर? 25% सिंपल इंटरेस्ट के बराबर। और मेरे दोस्त हमसे कह रहा है मूलधन बता दो, राशि ज्ञात कीजिए, 4 का इथे और 4 का उथे, क्योंकि 25 सौ का 100, तो बस खेल जाओ। 0 ऐसे, चार तिहाई बारह हासिल एक, अट्ठाईस एक उनतीस, यानी इसका आंसर जो आएगा प्यारे दोस्तों, इसका जो आंसर आएगा वो 2920 हो जाएगा। अभी खेला हो गया था, पेन गिर गया, समझ रहे हो। अभी अगर टूट जाता तो कितने हजार का लॉस होता, 2000। सर कहते हो इसमें क्या खासियत है, तो यही तो सब कुछ है, ये टच स्क्रीन चलता है, समझ गया। यदि 5 अंकों की संख्या, बहुत सुंदर क्वेश्चन, 5 स्टार क्वेश्चन, अगर आप जिंदगी में पहली बार सीख रहे हैं तो आप बिल्कुल सतर्क होकर सीखना, खेला हो जाएगा। यदि 5 अंकों की संख्या इतना 11 21 से विभाज्य है तो मान क्या है। अब देखो 11 की डिविजिबिलिटी हम जानते हैं, बहुत अच्छी बात है, 21 की भी हम जानते हैं, 3 और 7, 3 7 यहां जानते हैं और ये 11 का। अब मुद्दा आया कि वैल्यू क्या चिपका दे। अगर हम अल्टरनेट पोजीशन जाए, भाई हमारा तो ये नियम है कि ऐसे चले गए तो 6 प्लस 8 प्लस वाई और ये माइनस का 8 और माइनस एक्स बटा 11, ये देखो दिमाग में बच्चे के यही आएगा, नो डाउट आना भी चाहिए। तो y minus x plus six बटा ग्यारह। अब यहां पर हमें ऐसी वैल्यू चिपकानी है y और x की जो कि निपट जाए, पहली बात। फिर 3 से डिविजिबिलिटी का भी रूल आप जानते हो, 3 से डिविजिबिलिटी का रूल होता है अंकों का योग 3 से विभाजित होना चाहिए। एक इक्वेशन और बन जाएगी, 6 हटा दो, 16 15 हटा दो, यानी एक और बन जाएगा कि x plus y plus one by plus one by कितना, 3। यहां पर दो चीज बन गई भाई, 3 से डिवाइड करोगे 8 दूनी 16, 16 6 22, तो 21 हटा दो, एक एक्स्ट्रा बचेगा ये। अब इन दोनों में या तो आप विचार करो कि x का क्या मान रखें, y का क्या मान रखें। अब देखो यहीं पर समझो, अगर मैं x, अब देखो ये चीज मैं सिखा रहा हूं, इसको आप अगर सीख गए तो आपसे बेहतर कोई नहीं। फिलहाल मैं दूसरा भी तरीका बताऊंगा अच्छे क्वेश्चन में। अब इन जनरल क्या है कि x का मान हम क्या रखेंगे, आप बताओ, 0 ही रखेंगे। मान लो Prakash Sir ने 0 रखा, अगर x को 0 रखा सुनना तो y 5 हो जाएगा, 5 6 11, 11 चला गया तो x 0 y 5, तो x 0 एक्स जीरो और वाई पांच, बोलो हाँ, एक्स जीरो वाई पांच सेटिस्फाई हो गया, सेटिस्फाई हो गया। और बताओ, हो गया सेटिस्फाई, समझ। लेकिन आंसर सेटिस्फाई नहीं होगा। सर कैसे, पहले समझो। देखो हमारा उद्देश्य बिल्कुल ईमानदारी से बताना। अगर मैंने x को जीरो किया, ये वाला x जीरो हो गया और y पांच हो गया, पांच छह ग्यारह, ग्यारह चला गया, x जीरो ये पांच चला गया। लेकिन हम यहां गए, यहां गए मेरे भाई, x जीरो तो निपट गया, y पांच तो ये और ये माइनस पंद्रह आ रहा, इन पंद्रह है, इन क्या है पंद्रह है, तो हमरे साथ क्या हुआ, खेला हो गया। देखो हम लोग बिल्कुल नियम से चलेंगे दया। और एक और बात बता दे रहे हैं, एक और बात, अभी सेवन की डिविजिबिलिटी बाकी है क्या? अगर पहले सुनो ये चीज समझो, पहले भावनाओं में नहीं बहना है दूसरों के तरीके। एक्स जीरो वाई पांच, थोड़ा समय देंगे, बाकी आपको हम प्रॉपर तरीका बताएंगे, चिंता मत करो। आ, वाई पांच भाई सेटिस्फाई हो रहा है। अब देखो ये सात से जा रहा है क्या, क्योंकि सात की भी तो डिविजिबिलिटी बैठी हुई है, हैं? तिरसठ अलग कर दो, तिरसठ के बाद अट्ठावन, छप्पन, फिर बीस, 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 चौदह, फिर पैंसठ, नहीं जाता। यानी मेरे दोस्त एक्स जीरो और वाई पांच नहीं लेंगे। देखो ये चीज सीखो। तो वैसे तो जीरो और पांच आ गया था, एक्स जीरो वाई पांच, लेकिन जब हमने यहां दोनों में सेटिस्फाई हो गया, दोनों में, लेकिन जब सात की डिविजिबिलिटी इसमें चेक की तो खेला हो गया, यानी नहीं। अब कौन सा, अब सुनो, अगर मैं x का मान एक लेता हूं, x का मान एक लेता हूं तो y का मान कितना हो जाएगा, छह, क्योंकि छह में से एक गया पांच, कट गया, तो x का मान एक, y का मान छह, अब ये नहीं कट रहा है तो ये भी वैल्यू गलत हो गई। अब दो और सात वाला खेलो भाई, यहां बढ़ता जाएगा ना ऐसे, अगर यहां दो रखा तो यहां सात, सात छह तेरह, दो चला गया, सेटिस्फाई। यहां रखो दो और सात, तो भैया ये तो नौ बना पर ये दस, ये भी नहीं हुआ, तो दो और सात भी नहीं लेंगे, तो फिर क्या लेंगे? अब फिर हमारे पास आया तीन और आठ, इसका मान तीन रखा, इसका आठ, तो अंतर आया पांच, तीन रखा आठ और ये चला गया, ये दोनों चला गया। तो फिर हम यहां गए सेटिंग में चेक करेंगे, तीन और आठ।
सात से सात से तिरसठ, फिर अट्ठावन तो छप्पन, फिर तेईस तो इक्कीस चला गया, यानी ये दोनों मान हो जाएंगे। यहां रखो x का मान तीन, y का मान आठ और तीन गुणे आठ, तो ये आठ त्रिका चौबीस, ये भी चौबीस, और ये मेरे भाई आठ त्रिका चौबीस, इनका तो हैप्पी बर्थडे चौबीस आंसर। तो right answer of this one चौबीस। अब आपको हम एक और चीज बताएंगे, चिंता मत करो, पहले बोलो हाँ सर क्लियर हो, बिल्कुल ईमानदारी से। देखो ये इसीलिए पांच स्टार दिया, एक स्टार, दो स्टार, तीन स्टार नहीं, यानी अच्छा क्वेश्चन। लेकिन पेपर टाइम हमें क्या करना चाहिए, इसी क्वेश्चन पे हमारे विचार बदलते हैं, हम उस टाइम ईमानदारी से खेलेंगे। कैसे खेलेंगे, एलसीएम ले लेंगे ग्यारह और इक्कीस, कुछ भी कॉमन नहीं है, गुणा ही होगा, तो एक दो दो सौ तीन, एक तीन दो सौ इकतीस आ गया। अब ये जो संख्या दी गई है six eight eight X Y में हम दो सौ इकतीस से भाग दे देंगे, जो होगा देखा जाएगा। साफ साफ दिख रहा है कि दो ही बार में जाएगा अभी, तो ये तो बासठ हो गया, ये चार ऐसे हो गया, यहां से ये छह आया। अभी देखना जो दिमाग बताऊंगा, ये दो आया और ये दो आया। अब ये x उतार लेंगे, लेकिन आप उस x को अभी कुछ नहीं कर रहा हूं। अब यहां खेलो कितनी बार में, अगर छह बार में छह दूनी बारह, मतलब ये तेईस है ना, तो सात आठ आठ नौ, नौ दूनी अठारह, नौ बार में, तो नौ बार में तो नौ इक्कम नौ, नौ त्रिका सत्ताईस, दो हासिल, नौ दूनी अठारह दो बीस, ये आया। घटाओ तो इसको तो घटेगा नहीं, ये नहीं घट रहा है ना, ये नहीं घट रहा। लेकिन एक चीज समझो, यहां x का कोई भी मान है हमें नहीं मालूम, इससे हासिल लेकर भाई अब ये x की डिजिट क्या हो सकती है, अब ये भी बड़ा मुद्दा है। x अगर नौ भी तो हो सकता है, x नौ भी तो हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, कुछ और भी हो सकता है। बोलो हाँ कि सर कुछ ना कुछ हो सकता है, लेकिन आप ईमानदारी से देखो, हम ये चीज तो घटा सकते हैं ना कुछ ना कुछ करके, कि भाई मान लो यहां पर नौ है, सपोज that मान लो नौ भी है, आठ भी है, सात भी है, कुछ भी है, तो यहां तो घटेगा ना कि सोलह में से भाई उधर नहीं तो इधर सोलह में से सात गया, या पच्चीस में दो कंडीशन। तो हम यहां ले लेते हैं कि पंद्रह में से सात गया, आठ आया, और दो में से मतलब ये तो एक हो गया ना, यहां समथिंग और फिर से यहां पर y आ गया। अब पहले समझो समथिंग फिर y, फिर हम देखेंगे किससे। तो अगर मैं छह छह बार में पढ़ता हूं, नहीं छह दूनी बारह, सात सात दूनी चौदह, आठ दूनी सोलह, आठ बार में पढ़ते हैं। आठ बार में अगर हम पढ़ते हैं तो आठ इक्कम आठ, आठ इक्कम आठ, आठ त्रिका चौबीस, दो हासिल, आठ दूनी सोलह, दो अठारह। थोड़ा सा पेशेंस। अब देखो यहां पर y क्लियर हो गया, देखो y क्लियर हो गया। y कैसे? क्योंकि यहां पूरा कटना चाहिए, पूरा कटना चाहिए, तो y का मान आठ घोषित हो गया। देखो क्यों? क्योंकि ये कटेगा। अब कह दो यहां पर क्या सर, यहां चार घोषित कर दें। जी हां, यहां चार घोषित करोगे तो ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, तभी तो यहां जीरो आएगा। लेकिन ये चार x का मान नहीं है, यहां पर कोई वैल्यू होगी x जो कि तीन होगा, क्योंकि इससे हासिल आएगा तो वो तेरह होगा, तेरह में से नौ गया तभी चार आएगा, यानी x तीन y आठ। अब कुछ के सिरदर्द चालू हो गए होंगे इस क्वेश्चन में, तो सिरदर्द चालू है तो इस प्रोसेस को अपनाओ, थोड़ा बहुत दिमाग लगा सकते हो तो इस प्रोसेस को अपनाओ। It's depends on your practice. ये पहली बार ही ऐसा क्वेश्चन आया पेपर में, ये ध्यान रखना। कहता है समीकरण इतने के मूलों की प्रगति के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सत्य है। मूल बोल रहा है जिसका नाम है ग्यारह एक्स स्क्वायर प्लस उन्नीस एक्स और प्लस मेरे दोस्त आठ बराबर किसके है, बराबर जीरो के। अब मूल क्या होंगे, तो ये प्लस प्लस के साइन है तो इसके रूट्स दोनों निगेटिव होंगे। हमने आपको बहुत अच्छे से समझाया है कि ये प्लस प्लस तो निगेटिव, अगर प्लस प्लस होते हैं तो साइन माइनस माइनस आएंगे, माइनस प्लस होते हैं तो प्लस प्लस आएंगे, प्लस माइनस होते हैं तो माइनस प्लस आएंगे, और माइनस माइनस होते हैं तो प्लस माइनस, और ये वाले बड़े होते हैं, ग्रेटर होते हैं। तो इसमें दोनों मूल क्या होंगे, ऋणात्मक होंगे। समझ गए? कह रहा है इसका मान बताओ। अब दिमाग चला लो तो हो जाएगा। इसका चुपचाप होल स्क्वायर कर दो, होल स्क्वायर करोगे तो आठ का स्क्वायर चौसठ, A square plus B square plus का सॉरी माइनस का टू ए बी, और मेरे दोस्त इसकी वैल्यू 160 दी गई, माइनस टू ए बी ऐसे और चौसठ, तो टू ए बी ऐसे आया, इससे चौसठ घटा तो छियानवे आ जाएगा, यानी ए बी बराबर अड़तालीस आ जाएगा, अड़तालीस, अड़तालीस, यही आंसर होगा। लेकिन हमसे कोई कहते ए और बी का मान निकालो, तो तो मेरे भाई बहुत कुछ सोचना पड़ जाएगा इसमें। हम ए बी का मान निकालने में सक्षम है, लेकिन ए बी के मान के लिए हमें समय लगे। समझ में आया कि नहीं आया? भाई जैसा क्वेश्चन है आप उसी हिसाब से करोगे ना, एक्स्ट्रा क्यों दिमाग लगाओ। आपसे कह रहा भैया प्रभु दीनानाथ ए बी बताओ तो बता दिया, चलो आगे बढ़ते हैं। ए बी का इंटू निम्नलिखित में से कौन संख्या चार से डिविजिबल होगी? Last two digit should be divisible by four. चौवन जाता नहीं, बयालीस चौंतीस नहीं, चौबीस जाता है चार से, ये सिंपल है। एक व्यापारी पंद्रह सौ में एक वस्तु खरीदता है, बीस परसेंट छूट देने के बाद बीस परसेंट लाभ अर्जित। तो देखो दो चीजों पे बात हो रही है, सीपी और एमपी पे। आपको हमने बताया सीपी हंड्रेड माइनस डिस्काउंट होता है और एमपी हंड्रेड प्लस प्रॉफिट होता है। कई बार आपको ये चीज सिखाई गई है, बोलो हाँ। और मेरे दोस्त हंड्रेड माइनस डिस्काउंट यानी बीस परसेंट डिस्काउंट तो ये अस्सी का हो गया, बीस परसेंट लाभ तो ये एक सौ बीस यानी इसका रेशियो टू इस टू थ्री हो गया। कितना हो गया? टू इस टू थ्री। और एक व्यापारी पंद्रह सौ में एक वस्तु खरीदता है यानी दो बराबर पंद्रह सौ की, तो एक बराबर साढ़े सात सौ के, दो बराबर पंद्रह सौ तो एक बराबर साढ़े सात सौ, तो तीन में साढ़े सात सौ का गुणा करेंगे तो बाईस सौ पचास आ जाएगा। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा बाईस सौ पचास। क्वेश्चन नंबर सोलह, मगर प्यार से कहता है निम्नलिखित का मान ज्ञात करो। अब देखो दो की पावर पच्चीस, यहां डिवीजन लगा है तो दो की पावर पंद्रह और दो की पावर चार, तो सेम बेस लेकिन पावर घटेगी इसमें, तो दो की पावर दस और यहां ऊपर सेम बेस तो जुड़ जाएगी, यानी दो की पावर चौदह आंसर। देखो सेट में दो चार क्वेश्चन ही टफ डाले गए हैं, बाकी आसान है। ये वाला सेट बढ़िया से पढ़ो। अब हमसे कहता है निम्नलिखित तालिका किराए, भोजन, वस्त्रों और यात्रा पे तीन व्यक्ति द्वारा किए गए मासिक व्यय हैं। चारों मतों में मधु द्वारा किए गए कुल व्यय का औसत ज्ञात करो। मधु ये है और इन सबको जोड़ना है, तो दशमलव लास्ट में पांच है, दो पांच सात चार नौ ऐसे आ गया, हासिल कुछ नहीं, दो दो चार दो छह एक सात, पेशेंस, चौदह पच्चीस नहीं गड़बड़ जोड़ रहा हूं, दशमलव पांच ऐसे मधु का दो पांच सात सात चार ग्यारह हासिल एक, दो दो चार दो छह सात आठ ये आएगा।
और हमसे कह रहा है औसत बताओ, यानी पांच से भाग नहीं, एक दो तीन चार से भाग देना पड़ेगा, तो चार से भाग दे दो, औसत निकाल लो। अच्छा एक और चीज समझो, यहां मासिक व्यय हजार में है, यानी इसमें हजार का गुणा करना होगा, यानी eight one five double zero बटा चार ये करना है। तो पांच सौ का बीस ऐसे आ जाएगा और पंद्रह सौ में चार सौ का भाग दोगे तीन सौ पचहत्तर आ जाएगा, यानी बीस हजार तीन सौ पचहत्तर इज द राइट आंसर। कह रहा है छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले का आयतन, गोले का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, चार बटा तीन पाई और आर क्यूब तो छह का क्यूब दो सौ सोलह। मेरे दोस्त काट लो, ये बहत्तर बार में जाएगा, इसमें गुणा तो दो सौ अट्ठासी पाई आ जाएगा। सिंपल है, दो सौ अट्ठासी पाई इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। कहता है समीकरण इसके मूल क्या होंगे? मेरे दोस्त ऐसे ले आओ, x इधर आएगा तो ये टेन एक्स हो जाएगा, माइनस का चौबीस हो जाएगा। मैंने rs aggarwal नवीन ankganit का क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ा रखा है, पढ़ो, शॉर्टकट सीखो, प्लस माइनस तो माइनस प्लस, चौबीस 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 चौबीस, बारह दूनी चौबीस, क्योंकि यहां दस बनाना है तो बारह यहां आएगा, दो यहां आएगा, दो और माइनस का बारह। कह रहा है इसका फोर्थ प्रोपोर्शनल बताओ, सभी जानते हो दशमलव एक पांच बटा दशमलव तीन पांच, बारह अपॉन एक्स, क्योंकि आप अच्छे जानते हो कि point one five is to point three five double is to बारह डबल मतलब इस टू, ये इसे को हम लोग फोर्थ प्रोपोर्शनल बोलते हैं। कैलकुलेट कर लो, अब दशमलव तो बेकार ही हो गए, पांच से तीन बार, पांच से सात बार, तीन से चार बार, सात चौका अट्ठाईस इज द राइट आंसर. यानी इस क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन नंबर बीस का अट्ठाईस आ जाएगा। कहता निम्नलिखित का मान ज्ञात करो, फास्ट चल रहा हूं थोड़ा सा। चौदह, देखो आना वन एट थ्री तो आएगा ही आएगा, अब किससे भाग देना वो मेंटेन करना होगा, ये ध्यान रखना। चौदह ऐसे, ये सब ब्रैकेट में है ये चीज, तो कोई दिक्कत नहीं। अब ब्रैकेट में तो ऐसे लिख सकते हो, पांच बटा दो भी लिख सकते हो, चार बटा पांच भी लिख सकते हो, प्लस का वन, एलसीएम सीधे दस ले लो, वो सौ से बाद में भाग दे दिया जाएगा। समझना मगर प्यार से, यहां एक सौ चालीस आ जाएगा, पांच से पच्चीस हो जाएगा, पांच ये आठ हो जाएगा और ये दस हो जाएगा। अब इसको जोड़ लो, ये अगर नहीं आया तो फिर गलत चल रहा है। पच्चीस आठ तैतीस दस तिरालीस, ये एक वन एट्टी थ्री आ गया और नीचे हजार है, बाकी बच्चा समझदार है।
दशमलव एक आठ तीन आएगा। अच्छा, मैंने 183 क्यों बोल दिया भाई? सभी ऑप्शन में 183 है, सारा खेल था जीरो मेंटेन करने का, समझ गए। एक बेलन की आधार की त्रिज्या ऊंचाई का रेशियो टू इज टू वन, यानी अब मेरी बात को सुनना दया, बेलन की ऊंचाई को अगर, ऊंचाई को अगर आपने x बोल दिया, ये हाइट है, और त्रिज्या क्या हो जाएगी, टू एक्स हो जाएगी। जो बोलना है बस वही करना है, एक्स्ट्रा सोचा तो गलत हो जाएगा। अच्छा, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तो वो तो टू पाई आर एच होता है, तो पाई यानी 11 का मल्टीपल, चेक कर लो, ये होता है, ये भी होता है, एक दो ऑप्शन है, ठीक है, तो सॉल्व करना होगा। इसका आयतन 4312 दिया गया है, तो बेलन का आयतन होता है पाई यानी बाईस बटा सात, आर स्क्वायर यानी चार एक्स स्क्वायर और एच यानी एक्स जो कि फोर थ्री वन टू के। अब यहां मोहब्बत से काटो, 11 से दो बार, 11 से 33, फिर 101 यानी 9, ये 392, 8 से 32 72, 8 से चला जाएगा, 8 से 8 चौका 32, नौ अट्ठे बहत्तर, यानी एक्स क्यूब बराबर उनचास गुणे सात यानी 343, यानी एक्स बराबर 7, यानी त्रिज्या 14 हो जाएगी और हाइट 7। देखिए फास्ट चल रहे हैं, ये ना सोचो कि सर खुद ही पढ़ रहे हो और तेजी से कर रहे हो, इसमें क्या बताओ, इसमें क्या समझाएं, इसमें जितना तेज पेन चलाओगे उतना बैट, बेटर हो। दो ऐसे, पाई का मतलब बाईस बटा सात, त्रिज्या हमको 14 मिल गई, ऊंचाई 7 मिल गई, 7 से 7 गया, अब गुणा कर लो, 22 दूना 44, 44 गुणे 14 कर लो, मोदी जी 56 आएंगे, 5 हासिल, फिर छप्पन पांच इकसठ, छह सौ सोलह इज द राइट आंसर. ठीक है, जो सरल है उसे ऐसे ही पढ़ना चाहिए, समझ गए। 23 नंबर कहता है इनमें से कौन सा इसका गुणनखंड होगा। देखो इसका गुणनखंड सीधे ये होगा। सर कैसे, हमने आपको बहुत पढ़ाया है, जैसे ए की पावर 4, बी की पावर 4, तो हमने पढ़ाया है क्या कि ए माइनस बी, या ऐसा समझो ये माइनस है, ये माइनस है ना, कोई दिक्कत नहीं, 4 का आधा 2, तो पहले ऐसे कर लो, फिर इसका आधा ये, और लास्ट में ए माइनस बी कर लो। सर मजा नहीं आया, फिर समझो ए की पावर 16, बी की पावर 16, तो 16 का आधा 8 होता है, 8 का आधा 4 होता है, 4 का आधा 2 होता है, 2 का आधा 1 होता है, और अंत में एक ठो माइनस चिपका दो, ये चीज। अब जब क्वेश्चन पे प्रकाश डालते हैं तो ये 5 की पावर 4 हो गया, तो पहले इसका आधा, इसका आधा तो एक्स स्क्वायर 5 का स्क्वायर, फिर इसका आधा तो एक्स प्लस 5, और अंत में एक्स माइनस 5। और देशवासियों ये सिर्फ पहले में मैच कर रहा है और किसी में नहीं।
और ये क्वेश्चन तो सिर्फ फॉर्मूले से सॉल्व होगा। कौन सा हमने आपको बताया है बहुलक का फॉर्मूला। बहुलक होता है तीन गुना माध्यिका का और दो गुना माध्यिका अंतर। सभी को याद होना चाहिए। हाँ, अब कह रहा भैया बहुलक का मान ज्ञात करो, माध्यिका तीस, माध्य पच्चीस, तीस त्रिका नब्बे और पच्चीस दूना पचास, चालीस आंसर। कैसा लगा बोलो बोलो, टेल टेल, समझ में आया कि नहीं? चलिए ध्यान देना। कहता इसका बहुलक ज्ञात करो। सबसे पहले बीस, एक दो तीन चार पांच, पांच बार आया। पैंतीस एक बार आया, तीस एक, एक ही बार आया, चालीस दिखाई नहीं रहा चालीस हमको, तो सबसे ज्यादा बस यही आंसर। फिर दी गई आकृति में समरूप है सी ए एफ डी का रेशियो। हमने बताया है कि जब दो ट्रायंगल समरूप होते हैं तो साइड का रेशियो उसका पैरीमीटर रेशियो होता है। एरिया हमसे पूछा नहीं गया तो सिमिलर है तो साइड का रेशियो। फिर find the ratio of C A, मतलब सी ए मतलब ये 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 सी ए और ये, तो हम लोग जानते हैं साइड का रेशियो चलता है, जैसे इसमें चलेगा भाई दोनों समरूप है ना, तो ए बी अपॉन डी चलेगा सिमिलरिटी के प्रॉपर्टी से। फिर ऐसे ये क्या है बीसी अपॉन ई एफ चलेगा और ऐसे सी ए अपॉन डी एफ चलेगा। और मेरे दोस्त वो इधर लिख गया है, ये डी एफ पूरा लिखा है, गैप बन गया है, आज उधर में बैठ जाओ। और हमको बीसी और इसका रेशियो दिया गया है तीन बटा मतलब छह बटा सोलह, तीन बटा आठ, तो ये सब तीन बटा आठ के रेशियो में हो जाएंगे, तभी ये सिमिलर होंगे और ये प्रॉपर्टी है। बाकी याद रखना परिमाप साइड का रेशियो होता है, एरिया भुजा का स्क्वायर होता है, यानी साइड का स्क्वायर। सेट आसान है। एक सौ साठ और नब्बे लंबाई वाली दो रेलगाड़ी चालीस पचास की चाल से समान दिशा में चल रही है। आप अच्छे जानते हो ट्रेन की लेंथ हमेशा जुड़ती है, तो ये ढाई सौ हो गया। और जब ये दोनों सेम डायरेक्शन जा रही हैं तो रिलेटिव स्पीड इनका अंतर चालीस पचास का अंतर दस, पांच बटा अट्ठारह ऐसे हो जाएगा। अब अपनी श्रद्धा अनुसार काट लो, पचास से ये पांच बार में पांच का गुणा इसमें करोगे तो नब्बे सेकंड आ जाएगा। समझ गए? जिसको फॉर्मूले में दिक्कत है क्या लगाया, L one plus L two और relative speed U one minus U two, ये के एम पी एच में था इसलिए पांच बटा अठारह का गुणा किया।
अंतिम, बहुत फास्ट बताया, दो धनात्मक संख्याओं का योग चौंतीस है, तो दो धनात्मक संख्याओं का योग चौंतीस है, गुणनफल कह रहा है प्रभु चौसठ है, हमसे कह रहा है प्रभु अंतर बता दो। देखो तरीके बहुत सारे हैं, लेकिन आप एक्सपर्ट बनो। चौसठ तो क्या बत्तीस दूना चौसठ नहीं होता? तो बत्तीस प्लस दो चौंतीस नहीं होता? तो बत्तीस माइनस दो तीस नहीं होता? तो इसका आंसर तीस होगा। लेकिन मान लो यही क्वेश्चन आपसे सॉल्व ना होता तो उस केस में आप फॉर्मूला लगाते कौन सा, बहुत सारे होते हैं, x प्लस वाई का whole square minus x minus y का होल स्क्वायर बराबर फोर एक्स वाई। इसमें जो जो चीज गिवन है वो रख दीजिए, आपको मिल जाएगा आंसर। समझ में आया? और इसका प्लस का भी होता है जो कि two x square plus y square होता है। उम्मीद है ये सेट सभी बच्चों को क्लियर हो गया होगा। मेरे दोस्त अच्छे से पढ़ते रहिए, नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। धन्यवाद।